हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज हम अपनी NCERT का सॉरी यानी कि हम जो कर रहे हैं kvs के टीजीटी एसएसटी की तैयारी। तो एसएसटी की जो तैयारी कर रहे हैं उसमें हम 100 नंबर का जो सब्जेक्ट हमारा आना है उसके लिए हम NCERT को कवर कर रहे हैं। तो NCERT में कौन से class की, सिक्स class की आपकी ज्योग्राफी हो चुकी है, पॉलिटिकल साइंस की भी एक या दो दिन में हो जाएगी। तो आज हमारा जो सिक्स class की NCERT के पॉलिटिकल साइंस का लेसन नंबर सिक्स है, तो पॉलिटिकल साइंस के लेसन नंबर सिक्स की NCERT को देखेंगे। तो आज का जो यानी कि पिछला चैप्टर हमने क्या पढ़ा था, पंचायत और ग्राम पंचायतों के बारे में पढ़ा था, तो उसके बारे में हमने कवर कर लिया है। आज का जो टॉपिक क्या है, यानी कि आज का चैप्टर का नाम क्या है, गांव का प्रशासन। भाई गांव के प्रशासन से सीधे सीधे हमारा जो एक कॉन्सेप्ट आता है वो आता है लोकल गवर्नमेंट का। लोकल गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा हुआ है, तीन कॉन्सेप्ट हमने पढ़े थे, local government, state government and national government. State government और नेशनल गवर्नमेंट में सीएम और पीएम की बात आती, और स्टेट गवर्नमेंट सॉरी गांव के जो प्रशासन था यानी कि हमारा लोकल बॉडी में, लोकल बॉडी में हमारा पंचायत था, सरपंच थे, ग्राम प्रधान था, ये सब चीज़ें आ रही थी। तो हमें गांव का प्रशासन में ये सब चीज़ें पढ़नी होती है। यानी कि आपके इस गांव के प्रशासन वाले चैप्टर में एक कहानी दी गई है कि गांव के झगड़े में जो क्या होती है भाई, गांव के प्रशासन, गांव का प्रशासन। तो गांव के प्रशासन में आपने एक नाम सुना होगा कि खेत, और खेत में जो आपने देखा होगा डोल या मंडेर जो इसे कहते हैं उसमें डिवाइड होता है। ये नहीं कि फेंसिंग से डिवाइड होता है खेत, तो उस हिसाब से डिवाइड होता है और उस हिसाब से एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की मंडेर यानी कि जगह बढ़ा लेता है, उसके सौ उसकी कहानी दी गई है। तो उस कहानी को हमें पढ़ना नहीं है, हमें सिर्फ पढ़ना है जो इस चैप्टर में दिया गया है, क्योंकि हम कर रहे हैं KVS की तैयारी, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। तो सबसे पहला जो टॉपिक आता है इसमें आता है पुलिस थाने का क्षेत्र, यानी कि सबसे पहला जो टॉपिक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करना है इसमें पुलिस थाने का क्षेत्र। भाई पुलिस थाने का क्षेत्र से इसमें क्या कहा है कि आपका राज्य, मतलब आप हो इंडिया में, इंडिया के 28 राज्य में, मतलब यूपी में, हम यूपी में हैं तो यूपी में, यूपी में भी फिर जो क्या होगा, जिला होगा उसमें, और जिले में भी क्षेत्र होगा, यानी कि क्षेत्र में, चलिए इसे एक डायग्राम से समझते हैं, इस तरह से आप समझ नहीं पाएंगे। भाई ये है आपका इंडिया यानी कि भारत, ठीक है, इसके बाद है स्टेट आपका, यानी कि यूपी। यूपी के बाद है क्या आपका जिला, यानी कि जिला जो भी है, और जिले के बाद क्या है आपका क्षेत्र। ठीक है, तो क्षेत्र में अगर आपको आपके साथ कुछ भी दिक्कत होती है, चोरी होती है, या फिर कोई आपको मारता है, पीटता है, तो आप भारत में के, यूपी के, या फिर ज़िले के, या फिर क्षेत्र के, कहाँ पर आप लिखवाएंगे कंप्लेन? क्षेत्र के, यानी कि आपके अपने क्षेत्र में ही तो लिखवाएंगे कंप्लेन, तो क्षेत्र में लिखवाएंगे। यानी कि भाई आपकी कोई दिक्कत होती है, आप पड़ोसी के पास थोड़ी जाते हो उस समस्या को बताने या उस समस्या का सुलझाने, आप जाते हो अपने घर में, यानी कि घर के मेंबरों से बात करते हो, और घर के मेंबर में भी हेड ऑफ द मेंबर जो होता है उससे अपनी शिकायत का निवारण यानी कि बात करते हो। तो यही इस तरह का कॉन्सेप्ट है यहाँ पर थाने का क्षेत्र, यानी कि जो एक थाने का क्षेत्र एक होता है, यानी कि आपके जिला है, मान लीजिए कोई भी जिला मान लेते हैं, हम मेरठ मान लेते हैं, ठीक है, मेरठ जिला है, मेरठ ज़िले में आप रह रहे हो सदर में, तो सदर के जो थाना होगा वहीं तो जाके आप अपनी रिपोर्ट लिखवाओगे। ये थोड़ी कि मेरठ के आप मवाने ज़िले में या फिर कोई सी और ज़िले, सॉरी मवाने डिस्ट मेरठ ज़िले के मवाने में जाके लिखवा दोगे अपनी शिकायत, या फिर कहीं और लिखवा दोगे, ऐसा नहीं होता। इस था, पुलिस थाने का क्षेत्र का मतलब ये है कि आपका जो थाना लगेगा उसी में सबसे पहले आपको शिकायत लिखवानी पड़ती है, भले ही उसके बाद आप एसपी ऑफिस या फिर बड़े लेवल पर आप अपनी कंप्लेन को रजिस्टर करा सके। तो ये ही आपको बताया गया है सबसे पहले इसमें। फिर आता है हर पुलिस थाने का एक कार्य क्षेत्र होता है, यानी कि आपको इसमें समझना होगा कि हर, लिख भी देते हैं हम, हर पुलिस थाने का एक कार्य क्षेत्र होता है। यानी कि आपने देखा होगा कि जैसे आपका पोस्ट ऑफिस एक होता है, वैसे ही आपका पुलिस थाना भी एक होता है। और उसी में आपके जैसे आप वेरिफिकेशन करवाते हैं, जैसे कि आपका सिलेक्शन हो गया और उसके बाद जो वेरिफिकेशन होगा तो वो आपके पुलिस थाने में ही होगा और वो भी आपके क्षेत्र का। तो यानी कि हर व्यक्ति का एक अलग जगह डाटा नहीं होता, एक ही जगह डाटा पड़ा होता है। फिर आता है पुलिस थाने में होने वाले काम। भाई पुलिस थाने में होने वाले काम क्या होंगे, अब आप इस चीज़ को समझिए। पुलिस थाने में होने वाले काम जो है नेक्स्ट टॉपिक है हमारा। भाई थाने का क्षेत्र यानी क्षेत्र के बारे में समझ गए। अब आता है काम, इसमें क्या कहा गया है, चलिए इसे ले लेते हैं। पुलिस थाने में होने वाला काम। पुलिस थाने में होने वाला काम जो है वो क्या होगा? जब लोग पुलिस थाने में पहुंचते हैं तो क्या होता है, उनसे एफआईआर, एफआईआर का काम होता है, सबसे पहला एफआईआर का काम। फिर जो भी समस्या है उनके बारे में उत्पन्न, उसके बारे में चीज़ें होती है। पुलिस थाने का काम क्या होता है कि कोई व्यक्ति है, चोर है, चकारी है, इन सब चीज़ों का रखना, विवरणों का रखना, लोगों के बारे में सुलझाना, यानी कि लोगों की प्रॉब्लम को सुलझाना, ये काम होते हैं। तो ये होते हैं पुलिस के कार्य यानी कि काम। इम्पोर्टेंट हमारा है नेक्स्ट, यानी कि हमें जो पढ़ना है वो समझना है आपको। पुलिस थाने तक तो सबको पता होता है, ये आगे आता है राजस्व का काम। भाई राजस्व विभाग छोटा सा चैप्टर है और छोटे चैप्टर में आपको काम की भी चीज़ मिलती है। अभी आपको एक चीज़ मैं पूछूंगा तो वो आपको समझ में आ जाएगी क्या। भाई देखिए राजस्व विभाग है, राजस्व विभाग गांव के क्षेत्र के हिसाब से चले हैं हम, तो गांव के क्षेत्र के और शहर के क्षेत्र में मैं दोनों चीज़ों के हिसाब से बता दूंगा। भाई राजस्व विभाग, राजस्व विभाग का कार्य क्या होता है? आपने देखा होगा कि आप गए होंगे कहाँ, अपने जो जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, इन सब चीज़ों को बनवाने गया होगा, या फिर आप गए होंगे अपना घर की रजिस्ट्री, किराया नामा, इस तरह की जो चीज़ें आप करने गए होंगे तो वो कहाँ जाते हैं? जाते हैं तहसील। यानी कि दो नाम है, एक है क्या तहसील का, किसका नाम आता है तहसील का, और एक आता है आपका कोर्ट का। तो ये क्या अलग-अलग है क्या है? तो तहसील और कोर्ट का नाम सुना होगा, यानी कि पहले ले लेते हैं तहसील, तहसील, और दूसरा क्या है कोर्ट, कोर्ट, ठीक है। तो दो नाम सुने होंगे, तहसील और कोर्ट। तहसील में क्या होता है, अगर आपसे एक शब्द में पूछा जाए, भाई जितना भी काम होता है पैसे का लेन देन का और जगह का, इन सब का जो काम होता है वो होता है तहसील में। यानी कि आपके घर की रजिस्ट्री, घर का नक्शा, घर का सारे विवरण, आपने कौन सी जगह खरीदी, कहाँ खरीदी, कहाँ से डॉक्यूमेंट आ रहे हैं, आपके जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आपका विवरण, वो होगा तहसील में।
कोर्ट में क्या होगा? कोर्ट में जितने भी आपका कोई फौजदारी मुकदमा या इस तरह के जो मुकदमे लड़े जाते हैं वो भाई लड़ाई झगड़े का जो काम है वो होता है सीधी सीधी कोर्ट में। और जो प्यार मोहब्बत का काम होता है, यानी कि आपने जगह ली, शादी करी, इस तरह के जो काम होते हैं वो होते हैं तहसील में। ये ध्यान रखना कॉन्सेप्ट, तो ना कोर्ट और तहसील का कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। फिर दोबारा समझ लीजिए, पीछे लेके चलता हूँ मैं। तहसील में प्यार मोहब्बत का काम, यानी कि प्यार मोहब्बत, शोहरत और इस तरह का पैसों का काम होता है। यानी कि आपको पैसा किसी से लेना है, कब लोगे? भाई आपने जगह बेची तब तो पैसा आएगा। आपको नई जगह लेनी है तब उसका यानी कि आपकी पदोन्नति बढ़ी, यानी कि एक तरह से आपका नाम बढ़ा। और जाति प्रमाण पत्र के लिए, आय प्रमाण पत्र के लिए तहसील जाओगे, तहसीलदार के साइन होंगे। तो जितने भी इस तरह के काम होंगे भाई, जगह का आपको खसरा खतौनी निकलवानी। खसरा खतौनी क्या होती है? एक तरह से आपकी जगह का मैप होता है जिसे हम खसरा खतौनी कहते हैं। वो कहाँ से मिलेगा? तहसील से। अब आपने किसी आपने किसी से लड़ाई कर ली या आपने के घर में किसी ने चोरी कर दी और आपको चोरी मिल गया, उसका मुकदमा कहाँ लड़ोगे? भाई कोर्ट में लड़ोगे या फिर आपका एक प्लॉट है, आपने रजिस्ट्री करा ली और रजिस्ट्री के बाद कोई व्यक्ति कह रहा है कि वो मेरा भी प्लॉट है, तो उसका मुकदमा कहाँ लड़ोगे? यहाँ पर लड़ोगे। यानी कि जितने भी प्यार मोहब्बत के काम है यहाँ होंगे और प्यार मोहब्बत से लड़ाई जो होंगी वो उसके कार्य यानी कि उसका जो केस लड़ा जाएगा वो यहाँ पर लड़ा जाएगा। तो यहाँ तक के कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए होंगे। अब आता है हमारे जो चैप्टर है गाँव के प्रशासन में राजस्व का क्या रोल है। भाई राजस्व विभाग का ये रोल है कि आपकी जितनी यानी कि राजस्व विभाग का काम, राजस्व विभाग का क्या काम है? आपने देखा होगा कि गाँव में भाई गाँव में ऐसा तो है नहीं कि कोई सब सारे शहर के बच्चे वीडियो देख रहे हो। गाँव में जब आपने जगह का मैप देखा होगा तो वो ऐसा होगा कि इस तरह से छोटा छोटा सा बने होंगे टुकड़े की ये इसका है, ये इसका है, इस तरह से मैप बना होता है। उसे क्या कहते हैं? पैमाना या फिर एक तरह से क्या कहते हैं, पटवारी जो रिकॉर्ड रखता है उसे वो कहते हैं। यानी कि पटवारी रिकॉर्ड रखता है तो उसे क्या कहते हैं? खसरा। खसरा संख्या कितनी है? खसरा संख्या पाँच, खसरा संख्या जिसमें खसरे लिखे होते हैं, सभी का विवरण लिखा होता है तो उसे कहते हैं खसरा। खसरा इंपॉर्टेंट है, खसरा भी मैं बता दूँ। तो राजस्व विभाग का काम ये होता है सभी के रिकॉर्ड रखना, यानी कि A to Z, A to Z कैसे आखिरी तक अज्ञा तक मान के चलते हैं, सभी का रिकॉर्ड रखने का काम क्या होता है राजस्व विभाग का, कि मान लीजिए राम के पास, राम के पास दो बीघे ज़मीन है तो दो बीघे ज़मीन, और श्याम के पास तीन सौ बीघे ज़मीन है, तो दोनों का विवरण कहाँ मिलेगा? राजस्व विभाग में, यानी कि आपके तहसील में उन दोनों का विवरण मिलेगा। चलिए इसे मिटाते हैं, अब आगे चलते हैं, क्या कॉन्सेप्ट है आगे वाले कॉन्सेप्ट को भी समझ, यहाँ तक आपको समझ में आ गया पटवारी। अब आता है पटवारी का कॉन्सेप्ट। इसमें क्या है पटवारी, भाई पटवारी कौन होता है? ठीक है, पटवारियों के बाद जो हो रही है पटवारी, पटवारी, पटवारी क्या होता है? पटवारी जो होता है किसानों की जगह का नाप तोल के विवरण को रखता है। यानी कि आप राम के पास कितनी जगह थी? दो बीघे जगह थी, तो राम ने जो राम की जो जगह थी उसका जो विवरण रखेगा, यानी कि पटवारी उसका पैमाना करेगा कि आपकी जगह यहाँ से यहाँ तक है, और उसको लिखकर अपने राजस्व विभाग में भेज देगा कि दो राम के पास दो बीघे ज़मीन है और यहाँ से यहाँ तक है और इसका खेत इस जगह पर है, और उसको नापेगा कौन? यानी कि नापने का भी काम पटवारी का ही होगा। यानी कि भूमि कर भी इकट्ठा करने का काम भी किसका है? पटवारी का, किसान की भूमि कर को इकट्ठे करने का, सरकार के क्षेत्र में कौन सी फसल उग रही वो सब चीज़ें कौन रखता है? पटवारी। और समय समय पर उसको किसान को फसल को बदलने के लिए भी अवगत कराता है। अब आता है आपका खसरे की बात। जो खसरा इम्पोर्टेंट है वो भी आपको समझ लेना चाहिए, खसरा क्या होता है। ठीक है, ये समझ में, समझ में आ गई, यानी कि पटवारी का रोल क्या है। अब आता है खसरा। भाई खसरा इम्पोर्टेंट है, खसरे का याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो खसरा क्या होता है? खसरा एक यानी कि ये है पूरा गांव आपका, ठीक है, गांव बटा है चार पट्टों में, जैसे पट्टे कहते हैं, चार पट्टों में। तो खसरा जो होता है इसका ये क्षेत्र है, यानी कि यहाँ का खसरा एक, एक नंबर मान लीजिए, हमने एक नंबर मान लिया, यहाँ का दो हो गया, यहाँ का तीन हो गया, यहाँ का चार, तो चार खसरे हैं तो पूरे मतलब पट्टे वन में, और फिर इधर पाँच छः सात इसी तरह कट्टे हैं। तो उस खसरे का जो यानी कि एक तरह से पहले नंबर का खसरा का रिकॉर्ड कौन रखेगा? पटवारी रखेगा, यानी कि पटवारी ही रिकॉर्ड रखता है खसरे का, और पटवारी ही ज़मीन को नापता है। ये सब चीज़ें जैसे आपके यूपी में भी पटवारी की जॉब निकली थी कब? अखिलेश सरकार के टाइम पे, तो वही चीज़ थी पटवारी की। पटवारी क्या करता है? मैथमेटिशियन होता है, जगह का एक तरह से विवरण रखता है कि राम के पास इतनी जगह थी और श्याम के पास इतनी जगह थी, उसका विवरण रखेगा कहाँ पर थी, कहाँ पर थी, यानी कि आखिरी नदी के पास जगह थी राम की, नदी से इतनी दूर थी, उससे पहले इसका खेत था, उसके बाद इसका खेत था। ये सब जो काम करता है वो कौन करता है, पटवारी। और खसरे में क्या होता है, खसरे में क्षेत्र का हेक्टेयर में जो जगह होती है, फिर मालिकाना हक किसका है, कितने बार बिक चुकी है, दूसरे के नाम है, हर साल जोते गए जो क्षेत्र है उसका क्या बोया गया वो है, फसल क्या है, ये सब चीज़ें खसरे में लिखी होती है। भाई एक व्यक्ति गन्ना ही गन्ना बोता है तो खसरे में क्या लिखा होगा, गन्ना बोता है, गेहूं बोने वाला, सोयाबीन बोने वाला, ये सब चीज़ें खसरे में लिखी होती है। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट चलते हैं। अब आती है क्या, एक नया कानून, लास्ट टॉपिक है आपका बच रहा है, नया कानून भी आपको पता होना चाहिए। नए कानून के द्वारा यानी कि कानून आपको पता होना चाहिए, नया कानून, न्यू कानून जिसके हम कहते हैं। आपने एक नाम सुना होगा, हिंदू अधिनियम था, यानी कि हिंदू मैरिज एक्ट में अभी तक यानी कि पहले ये होता था कि जो पुत्र होता था उसे संपत्ति का अधिकार था, यानी कि पुत्र को संपत्ति का अधिकार होता था। और क्या होता था, पिता की मृत्यु के बाद पुत्र को कुछ नहीं, सॉरी पुत्री को कुछ नहीं मिलता था, यानी औरत को कुछ नहीं मिलता था। तो उसी को देखते हुए कि लड़की क्या चाइल्ड नहीं है, यानी कि पिता की जो फादर है उसमें क्या होता था, बॉय का इम्पोर्टेंस होती थी, यानी कि सारी जगह पर कब्जा होता था बच्चे का। तो बच्चे का कब्जा ना करने के लिए गवर्नमेंट ने गर्ल्स को भी इम्पोर्टेंस दी है। तो यानी कि अब जो हिस्सा होता है वो गर्ल्स का और बॉयज़ का दोनों का बराबर। अगर किसी के पास मतलब राम की जगह बांटनी, एक लड़का है उसके लड़की, दो बीघे खेत है तो एक बीघे खेत उसके लड़के के पास चल जाएगा और एक बीघे लड़की के पास चल जाएगा। ये है कॉन्सेप्ट हिंदू मैरिज एक्ट का, यानी कि बेटियों को जो नया कॉन्सेप्ट आया था कानून का। अन्य सार्वजनिक सेवा ये जो इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे चैप्टर में, आंगनवाड़ी ये सब चीज़ें इम्पोर्टेंट नहीं, यानी कि आपके गाँव में सार्वजनिक सेवा कौन-कौन सी है ये पूछा गया था, तो वो है दुग्ध राशन कार्ड की दुकान, थाना, बीज की खाद की दुकान, आंगनवाड़ी, बैलवाड़ी, सरकारी स्कूल, प्राथमिक, ये सब चीज़ें इम्पोर्टेंट नहीं। तो जो चीज़ें इम्पोर्टेंट थी इस चैप्टर में वो आपकी कवर हो चुकी है। पटवारी, तहसीलदार आपको पता होना चाहिए। अभी भी दोबारा मैं फिर कह रहा हूँ, चलिए पीछे लेके फिर मैं बता देता हूँ। तहसील में तहसीलदार बैठता है और कोर्ट में जज बैठता है।
ये भी पूछा जा सकता है क्योंकि क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, तो कुछ भी आने का जो संभावना है वो जो पॉसिबिलिटी ज़्यादा बननी है वो होती है। तो और अब जो थाने का, थानेदार का आपको समझ में आ गया, तहसील में तहसीलदार बैठता है और तहसील में क्या काम होते हैं, सारे प्यार मोहब्बत के काम होते हैं, यानी कि जगह का लेना, व्यक्ति को बड़ा चढ़ा के दिखाना, और बड़ा चढ़ा के दिखाने में क्या होते हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, और लड़ाई झगड़े को सॉल्व करने कहाँ जाते हैं, कोर्ट में जाते हैं। यानी कि यहाँ पर क्या होगा, जगह खरीदी जाएगी, कोई अमीर बनेगा तो कोई गरीब बनेगा, और अमीर गरीब में फिर होगा डिफरेंस, और डिफरेंस होता है तो क्या होता है, लड़ाई झगड़े होते हैं, लड़ाई झगड़े होंगे तो कहाँ जाएँगे, कोर्ट में जाएँगे। ये हो गया। पटवारी समझ में आ गया। पटवारी कौन होता है, पटवारी एक व्यक्ति होता है जो व्यक्ति गाँव के हर व्यक्ति की जगह का विवरण रखता है, नाप तोल करता है और किसानों को ये सलाह देता है कि इसमें ये सब चीज़ें वो है। भाई वो कहने की बात है, कोई सलाह नहीं देता, कोई पटवारी नहीं आता, सब पे एक तरह से ये कहते हैं कि आपकी जगह का विवरण रखते हैं बस। और उस जो नेक्स्ट था खसरा, खसरा होता है एक तरह का रिकॉर्ड होता है, आपकी जगह का जो रिकॉर्ड होता है उसमें आपकी जगह में कितने मेंबर हैं, कितने लोग हैं, क्या फसलें हैं और वो उगाई जाती है। और ये निःशुल्क आपको इंटरनेट पर मिल जाएगा, पर शुल्क देकर यानी कि तीस से तीस रुपये चालीस रुपये देकर आपको गवर्नमेंट के यानी तहसील से मिल जाएगा, या फिर ऑनलाइन आप तीस रुपये का शुल्क जमा करिए, आपके खसरा नंबर, जो खसरा नंबर है वो खसरा नंबर आपको पता है तो खसरा नंबर डालिए और आपका खसरा इसकी संख्या आपके या फिर आपके फ़ोन पर डाउनलोड हो जाएगी, कंप्यूटर पर या फ़ोन पर डाउनलोड हो जाती है, तो उसे कहते हैं खसरा। तो ये हो गया। फिर आ गया नया कानून में क्या है, नए कानून में जो पिता की संपत्ति होगी वो गर्ल्स और बॉयज़ को दोनों बटेगी। पहले हिंदू मैरिज एक्ट में ऐसा नहीं था, खाली बॉयज़ बॉयज़ को बटती थी। और 2005 के समथिंग के बाद, 2005 का कानून था, उसके बाद से ही सभी को, या लड़का हो चाहे लड़की हो, ये जगह में बंटवारे का कार्य हो गया। भाई आप ये मान लीजिए एक पिता के दो बच्चे हैं, एक लड़का और एक लड़की, तो क्या वो दोनों एक ही माँ के गर्भ से पैदा नहीं हुए? क्या वो एक ही पिता के द्वारा पढ़ाए नहीं गए? क्या वो एक ही पिता के द्वारा उनकी जो क्या कहते हैं कि उनके कार्य नहीं किए गए? तो क्या अब लड़का ज़्यादा पावरफुल है? नहीं, दोनों के कार्य एक साथ हुए, एक ही चीज़ें हुई, पढ़ाया भी गया है, सब कुछ हुआ, एक ही घर में पढ़े हैं, एक ही घर में सब चीज़ें हुए, तो क्या जगह में अलग अलग कर दिया जाए? शादी में वो अगर वो किसी और से शादी करके कहीं और जा रही है, पराए घर मान के चलते हैं, पराए घर जा रही है, तो क्या वो उसका हकदार नहीं? नहीं, हकदार है। तो इसलिए यही गवर्नमेंट ने करा था, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को लेकर लड़कियों को भी उसमें बेनिफिट दिया था, यानी कि फादर के जो रोल था उसमें भी। और जो नेक्स्ट आ रहा है वो आ रहा है नानी के, यानी कि जो नानी वाला जो कॉन्सेप्ट है उसमें भी जायदाद के हिस्सा। तो इस हिस्से के यानी कि ये लड़ाई तो चलती रहेगी, हमें क्या करना है, अपना KVS का एग्ज़ाम क्लियर करना है और लड़ाई झगड़े से दूर रहना है। अपने पैसे को खुद कमाओ, खुद कमा के खुद जगह खरीदो, वो इम्पोर्टेंट है। दूसरे की जगह पर लालच मत करो, कहीं ना कहीं वो इम्पोर्टेंट है। अपनी खुशी से यानी कि अपने पैसों से जो चीज़ कमाओगे वो लॉन्ग लास्टिंग चलेगी। तो ठीक है बच्चों, ये जो टॉपिक था यानी कि इतनी लंबी बात नहीं है इसमें। ये गांव का क्या था, हमारा गांव का प्रशासन, गांव का प्रशासन छोटा सा है, ये आपको पढ़ लिए और इसमें समझ लिए। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.